हाँ जी, गुड इवनिंग। आपने शायद Pandora Papers के बारे में सुना तो होगा, जिसमें काफ़ी सारे अमीर लोगों की ऑफशोर इन्वेस्टमेंट्स रिवील हो चुकी हैं। आज उसी के बारे में डिटेल में समझने वाले हैं और वो भी आसान से एग्जाम्पल के साथ। आई टेल यू कौन सी इन्फॉर्मेशन लीक करी जा चुकी है, लीक किसने करी है ये वाली इन्फॉर्मेशन, सोर्स क्या है लीक का, कैसे इन्फॉर्मेशन को लीक करा गया है, सरकार ने जितने भी इंडियंस इन्वॉल्व थे इस लीक के अंदर उनको अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं करा है, एंड सिमिलर चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं with a practical example where I will try to explain to you कि कोई भी अमीर इंसान सबसे पहली चीज़ इंडिया से बाहर पैसे कैसे लेके जाता है और अगर लेके जाता है तो बाहर क्यों रखना चाहता है पैसे को। दोनों ही चीज़ों के बारे में बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है मल्टीपल लोग हैं हमारी कहानी के अंदर। पहला कौन है? चीकू। यहाँ पे घपलेबाज एसोसिएट्स, शेल कंपनी, क्लाइंट जो कि यूएस बेस्ड है। अब चीकू की बात करते हैं। चीकू कौन है? इंडिया का इंसान है, नाम से थोड़ा पता चल रहा है। इनके बारे में मैंने कहा थोड़ा सा जानिए। चीकू की अगर आप देखते हैं एसेट्स, तो इंडिया के अंदर कितने की एसेट्स हैं? 500 करोड़ रुपए की। अभी के लिए इस वाले पोर्शन को मत देखिएगा, इसको काट के रखिए दिमाग के अंदर। इंडिया में मैंने आपको बताया है इनकी 500 करोड़ रुपए की एसेट्स हैं, चाहे आप गाड़ियों की बात करिए, बिल्डिंग्स या फिर जो भी तरीके से कोई भी प्रॉपर्टी निकल के आती है, टोटल 500 करोड़ की वैल्यू है। और जो भी इनको पे करना है, जो भी उन्होंने उधार ले रखा है किसी भी इंसान से पैसा, वो 1500 करोड़ का निकल के आता है। अब चीकू को भनक पड़ चुकी है कि मेरा बिजनेस डूब रहा है, एसेट्स की वैल्यू कम हो चुकी है और मुझे जो पे करना है वो ज़्यादा निकल के आ रहा है। और कभी भी अगर लाइबिलिटीज़ लेने के लिए जितने भी मेरे क्रेडिटर्स हैं वो मेरे पास आ गए, मेरे पास पैसे नहीं होने वाले इनको देने के लिए। तो चीकू के दिमाग में आ चुका है कि आज के बाद ये जैसी मुझे रियलाइजेशन हो गई है, आज के बाद मेरे बिजनेस में मान लीजिए मैं कुछ प्रॉफिट्स जनरेट कर भी देता हूँ, 500 करोड़ की जगह 700 करोड़ की एसेट्स बना लेता हूँ, तो भी ये 200 करोड़ रुपए का जो डिफरेंस आएगा वो मुझे हेल्प नहीं करने वाला, क्योंकि पूरा का पूरा पैसा मेरे क्रेडिटर्स के पास ही जाने वाला है, मेरी जेब में कुछ भी नहीं आने वाला। और इस इंसान की कहीं से भी इंटेंशन नहीं है कि मैं अपने क्रेडिटर्स को पे करने के लिए इंडिया में पैसा कमाऊँ। तो इस इंसान ने एक ऑर्गेनाइजेशन को उसको अप्रोच करा है कि मुझे बचा लो, और मुझे किस तरीके से बचा लो, मेरे पास कुछ ना कुछ पैसे बच जाएं, क्योंकि अगर इंडिया की एसेट्स की बात करी जाएगी तो मेरे पास कोई भी पैसा नहीं बचने वाला है। अब यहाँ पे मल्टीपल ऐसी ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट करती हैं जो कि आपको गलत काम करने में हेल्प करने वाली हैं। ऐसी ही एक ऑर्गेनाइजेशन चीकू को मिल चुकी है जर्मनी के अंदर, जिसका नाम है घपलेबाज एसोसिएट्स। अभी क्या करते हैं देखिए, ये कहते हैं चीकू को कि भाई साहब आप करोड़ों में खेल रहे हैं तो ऑफकोर्स आपके इंटरनेशनल क्लाइंट्स होने वाले हैं। चीकू कहता है बिल्कुल है मेरे इंटरनेशनल क्लाइंट्स। तो घपलेबाज एसोसिएट्स पहला एक तरीका बताती है इसको, ये कहती है आपके जो भी बाहर के क्लाइंट्स हैं, लेटेस्ट यूएस का कोई क्लाइंट है, इनको आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, गुड्स बेच रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं करिएगा, लेकिन इनसे ना पेमेंट जैसे कि आप कन्वेंशनली इंडिया में रिसीव करते थे, अब इंडिया में रिसीव मत करिएगा। हम आपके लिए कोई ना कोई बाहर ट्रस्ट बना देंगे या फिर कंपनी बना देंगे इंडिया के बाहर, कैसी कंट्री के अंदर, किसी भी ऐसी कंट्री के अंदर जहाँ पे दो चीज़ें हमें कॉमन मिल जाती हैं। पहली कौन सी चीज़ होनी चाहिए, ये कंट्री लो टैक्स कंट्री होनी चाहिए, इनकम टैक्स का रेट 1 2 3% ऐसा कोई रेट निकल के आए, या फिर इनकम टैक्स लगता ही ना हो, यानी कि टैक्स हेवन हो।
दूसरी चीज़, अच्छा मैंने आपको पहले भी बताया था, टैक्स हेवन होता है, हेवन नहीं होता है। तो जब भी मैं टैक्स हेवन बोलूँगा ये मत सोचिएगा मुझे हेवन बोलना नहीं आता <laughs> वो टैक्स हेवन ही होता है, टैक्स HAVEN। तो टैक्स हेवन चूज करी जाएगी, यानी कि लो टैक्स कंट्री, एंड उसके साथ साथ ऐसी कंट्री को चूज करना होगा आपको जो कि सीक्रेसी मेंटेन करे, यानी कि अगर इंडियन गवर्नमेंट डेटा मांगे इस वाली कंट्री से कि बताइए चीकू की कितनी एसेट्स आपकी कंट्री के अंदर लोकेटेड है, तो ये वाली कंट्री मना कर दे, हम आपको ये वाला डेटा नहीं दे सकते, हमारे यहाँ के लोगों का लोकल डेटा है, हमारे कॉन्फिडेंशियलिटी के जो भी रूल्स हैं वो इस चीज़ को परमिट नहीं करते, डेटा हम आपके साथ शेयर नहीं करने वाले, ऐसी कोई कंट्री आपको पकड़नी है। तो ये क्या करा है घपलेबाज एसोसिएट्स, इन्होंने बोला है ऐसी कंट्रीज हमने आइडेंटिफाई कर रखी हैं, जैसे कि British Virgin Islands, Cayman Islands, ये दोनों ही ऐसी सर्विसेज आपको प्रोवाइड कर देती हैं। और अकेली ऐसी ये दो कंट्रीज़ नहीं है, ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं। तो ऐसी ही कंट्रीज़ में ऑपरेट करने का सिस्टम चलाती हैं सारी की सारी एंटिटीज़ जो कि लोगों के पैसे को इधर से उधर करती हैं। तो अब इसने क्या बोला है, जितना भी पैसा आपको रिसीव करना होगा इंडिया में मत रिसीव करिएगा, इंडिया के बाहर रिसीव करना चालू कर दीजिए। और ऐसे कर करके चीकू ने इंडिया के बाहर कितने का कॉर्पस डेवलप कर दिया है, कितने की कैपिटल बिल्डअप कर दी है पैसा रिसीव कर करके अपने क्लाइंट से, सात हज़ार करोड़ रुपए की। अब देखिए होने क्या वाला है, कल को लाइबिलिटीज़ जितनी भी निकल के आ रही थी उनकी पेमेंट की डेट भी आने वाली है। पंद्रह सौ करोड़ रुपए लोग कभी ना कभी डिमांड भी करेंगे जिन्होंने पैसा दिया था, वो जैसे ही डिमांड करेंगे चीकू क्या बोलेगा, चीकू कहेगा मेरे पास पाँच सौ करोड़ रुपए की एसेट्स हैं, जिसको जितना पैसा मिलता है लेके चले जाओ, मैं अपने आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर करता हूँ, मेरे पास कोई भी और एसेट्स नहीं है। आप कहोगे दिख तो रहा है यहाँ पर सात हज़ार करोड़ की एसेट्स हैं, इजीली इनको पे कर सकते हो। ये आपको दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है, मुझे दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है, चीकू को भी पता है। लेकिन क्या भारत सरकार को पता है? नहीं पता है। भारत सरकार को कभी भी बताया ही नहीं गया था कि बाहर से कोई भी पेमेंट्स रिसीव करी जा रही है यहाँ पे इन दोनों कंट्रीज़ के अंदर शेल कंपनी बना के या फिर कोई भी ट्रस्ट बना के। और चीकू ने जो भी एसेट्स पूरा का पूरा कॉर्पस बाहर बिल्ड करा है, वो चाहता है भारत सरकार को इसके बारे में पता भी नहीं चले। क्यों? अगर भारत सरकार को पता चल गया तो भारत सरकार कभी भी ये नहीं करने वाली कि चीकू के रिस्पेक्ट में ये बोला जाए कि आप इंडिया में बैंकरप्ट हैं क्योंकि इंडिया में आपके पास एसेट्स नहीं है, तो बेशक इनको पे मत करिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ऐसे नहीं होता। अगर आपके पास इंडिया में एसेट्स हैं तो आपको उससे भी पे करना पड़ेगा, इंडिया के बाहर एसेट्स हैं उससे भी पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इसको छुपा जाएं, कंसील कर जाएं, सरकार को पता ही नहीं चले इसके बारे में, आप बच सकते हैं एक पल को। और चीकू वही चीज़ की प्लानिंग करनी उसने चालू कर दी थी। जैसे ही उसको पता चल गया था कि क्रेडिटर्स बढ़ते जा रहे हैं, एसेट्स कॉरस्पॉन्डिंगली नहीं बढ़ रही हैं। अब बाहर उन्होंने अच्छा खासा कॉर्पस बिल्ड कर रखा है, इंडिया में अपने आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर करेंगे, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं इंसॉल्वेंट हूँ, क्रेडिटर्स कुछ नहीं कर पाएंगे, पाँच सौ करोड़ की रिकवरी करेंगे, हज़ार करोड़ रुपए उनके डूब जाएंगे। और ये भाई साहब इंडिया के बाहर जो भी इनके सात हज़ार करोड़ रुपए पड़े हुए हैं उनको अपने पास ही रखने वाले हैं, अलग अलग तरीकों से उससे फ़ायदा लेते रहेंगे पूरी ज़िंदगी। और भारत सरकार को पता ही नहीं चलेगा कि इनका पैसा इंडिया के बाहर पड़ा हुआ है, क्योंकि ये वाली कंट्रीज़ डेटा को शेयर कर नहीं रही भारत सरकार के साथ।
ये पहला रीज़न होता है जिसकी वजह से मल्टीपल लोग क्या करते हैं, अपने पैसे को बाहर पार्क करना शुरू करते हैं, बाहर एक्यूमुलेट करना शुरू करते हैं मल्टीपल कंट्रीज़ के अंदर। आइडिया क्या है, बाहर इनकम टैक्स भी कम लगने वाला है। इंडिया में यही सात हज़ार करोड़ रुपए की इनकम दिखाता तो थर्टी परसेंट के रेट पर टैक्स पे करना पड़ता, बहुत ज़्यादा अमाउंट देना पड़ता, बाहर नहीं देना पड़ रहा है। प्लस बाहर सीक्रेसी भी मिल रही है जिसकी वजह से कल को जब भी आप डूबेंगे तो डूबने के टाइम पे ये वाला पैसा आपका प्रोटेक्टेड रहने वाला है, वो भी आपको फ़ायदा हो जाएगा। ऐसे ही एक और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। अगेन चीकू की बात करिए, चीकू की एक और टेढ़ी मेढ़ी हरकत के बारे में बात करते हैं। इन्होंने क्या करा है, इन्होंने कंपनी एक खोली है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में। इंडिया में लीगली पैसा कमाया है और लीगली पैसा कमाने के बाद क्या करा है, उसी पैसे को इंडिया के बाहर इन्वेस्ट करना चालू करा है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स की एक कंपनी में। लेटेस्ट से दो दो लाख डॉलर हर साल भेजते गए थे और यहाँ पे पैसे को इन्होंने लीगली पार्क कर रखा है। क्या लीगली पैसे को बाहर भेजना, इसमें कोई भी दिक्कत है? नहीं, सरकार मना नहीं करती आपको कि पैसे को बाहर नहीं भेज सकते आप। लिमिट लगाई जाती है आरबीआई के द्वारा, लेकिन this amount of two lakh dollars is well within the limit, उसमें कोई दिक्कत नहीं निकल के आने वाली। तो दो दो लाख डॉलर करके बाहर इन्होंने पैसे को भेजना शुरू करा। उसके बाद क्या करा, एक और कंपनी बनाई केमन आइलैंड्स के अंदर। इस वाली कंपनी में जितना भी पैसा था उसको यहाँ पे डाल दिया और यहाँ पे जितना भी पैसा एक्यूमुलेट हो चुका था, लेटर से ओवर टाइम एक मिलियन डॉलर्स यहाँ पे एक्यूमुलेट कर दिए थे, उस पैसे को वापस इंडिया के अंदर लेके आ गए हैं, कहीं ना कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया है। अब ये करने के पीछे इनके दिमाग में क्या चल रहा होगा? पहली चीज़, ये जो प्रोसेस है इसको बोला जाता है राउंड ट्रिपिंग, पैसे को घुमा के वहीं पे लेके आ जाना जहाँ से पैसा ओरिजिनेट करा था। अब ऐसा करा क्यों जा रहा है? यहाँ पे चीकू जिस भी पैसे को इंडिया में इन्वेस्ट कर रहा है, ये सरकार को दिखाने की कोशिश करेगा कि ये मेरा पैसा नहीं है, ये तो इस कंपनी का पैसा है। और आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये कंपनी इनडायरेक्टली तुम्हारी तो है, तुमने यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करा था, ये कंपनी तुम्हारी थी, इस कंपनी ने यहाँ पे इन्वेस्ट करा है और इस कंपनी ने फाइनली इंडिया में इन्वेस्ट करा है, सब कुछ तुम्हारा ही तो है। अब चीकू कह रहा है ये मुझे पता है कि सब कुछ मेरा है, तुम्हें पता है कि सब कुछ मेरा है, लेकिन सरकार को तो नहीं पता ना। और सरकार जैसी जानने की कोशिश करेगी ये कंपनी कौन ओन करता है, तो मैंने बीच में इतनी कंपनीज बना रखी हैं, यहाँ तो आपको दो ही कंपनीज दिख रही हैं, मैंने पचास कंपनीज की लेयर बना रखी है, सरकार कभी भी नहीं पता लगा पाएगी कि पीछे इस लेयर के मैं बैठा हूँ। As a result of which सरकार को नहीं पता चलेगा कि जो भी बाहर से केमन आइलैंड से इंडिया में इन्वेस्टमेंट आई है वो मेरी ही इन्वेस्टमेंट है। और ये करके मैं करना क्या चाह रहा हूँ, मैं छोटी सी ये चीज़ करना चाह रहा हूँ कि इंडिया में अगर मैं यही इनकम कमाता किसी भी सोर्स में पैसे को इन्वेस्ट करके, तो लेटेस्ट से वो थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट के रेट पे टैक्स हो जाती। और मुझे पता है केमन आइलैंड्स के साथ हमारी एक ट्रीटी है जो कि कहती है कि ये वाली जो नेचर की इनकम होती है, अगर बाहर के इंसान ने कोई भी पैसा इंडिया में लगाया है और इस सोर्स ऑफ इनकम से कुछ भी इनकम को कमाया है तो वो इनकम यहाँ पे टैक्स नहीं होगी, इंडिया के अंदर केमन आइलैंड्स में टैक्स होगी। मैंने उसी ट्रीटी का फ़ायदा उठाने के लिए पैसे को ऐसे रूट करा है ताकि लगे कि बाहर की एंटिटी ने इंडिया में पैसा लगाया है और इंडिया में पैसा लगा के यहाँ से वो पैसा कमा रही है। जैसे ही ऐसा लगेगा पूरी की पूरी इनकम यहाँ पे टैक्स होएगी और यहाँ पे टैक्स लगता नहीं है, दो परसेंट तीन परसेंट एक परसेंट के रेट पे लगता है। तो टैक्स के नाम पे भी पैसा बचाऊंगा और उसके साथ साथ कल को इंडिया में दिवाला निकल गया तो मुझे ये वाला पैसा किसी को देना भी नहीं पड़ेगा, बिकॉज सरकार को पता ही नहीं होगा कि ये वाला पैसा मेरा है।
तो ये भी एक तरीका निकल के आता है जिस तरीके से लोग इंडिया से बाहर अपने पैसे को पार्क करने लग जाते हैं और ये नहीं बताते हैं, सरकार को डिस्क्लोज नहीं होने देते हैं कि ये उन्हीं का पैसा है। अभी जो पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन है, चाहे आप इस ट्रांजैक्शन की बात करिए, चाहे ऊपर वाली ट्रांजैक्शन की बात करिए, नीचे वाली ट्रांजैक्शन में क्या हो रहा था, इंडिया से ही पैसे को बाहर भेजा गया था, वापस इंडिया के अंदर लाया गया था। लेकिन दूसरी ऊपर वाली ट्रांजैक्शन में क्या हो रहा था, इंडिया के बाहर से जो भी आपको पैसा इंडिया में रिसीव करना था वो इंडिया में ना रिसीव करके आप बाहर ही रिसीव करने लग गए, कॉर्पस को बाहर बिल्डअप करने लग गए। दोनों ही केसेस में एसेट्स इंडिया का इंसान इंडिया के बाहर ओन कर रहा है। अब यहाँ पे ना ये वाली ट्रांजैक्शंस करने के लिए चीकू के पास दिमाग नहीं होने वाला, उसको कोई ना कोई घपलेबाज एंटिटीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। और यहीं पे दिक्कत हो गई है, यहीं पे आपकी रेवलेशन निकल के आई है पैंडोरा पेपर्स वाली, जो पूरा का पूरा लीक है वो इन्हीं गधों की वजह से निकल के आया। कैसे निकल के आया समझिए उस चीज़ को। देखिए अब पढ़ना शुरू करते हैं लीक के बारे में। Which information has been leaked. सबसे पहले आपको बताया गया है होल्डिंग्स और transactions of multiple persons across the globe, उसके बारे में आपको पता चल गया है। यानी कि चीकू और चीकू जैसे जितने भी लोग निकल के आ रहे हैं उनकी इंडिया के बाहर कितने की एसेट्स हैं, कितने की ट्रांजैक्शंस हैं वगैरह वगैरह, इसके डॉक्यूमेंट्स लीक हो चुके हैं। As a result of which ये जो कॉर्पोरेट वेल थी कि पता नहीं चल रहा था सरकार को कि ये जो बाहर की कंपनी ने इंडिया में इन्वेस्ट करा है वो चीकू से रिलेटेड है नहीं है, अब पता चल जाएगा कि ये चीकू का ही पैसा है जो कि घूम के इंडिया में वापस आया है। ऊपर वाले केस में जो कि सरकार को पता नहीं चल रहा था कि चीकू की इंडिया के बाहर एसेट्स हैं भी या नहीं है, अब पता चल जाएगा कि सात हज़ार करोड़ रुपए की एसेट्स इंडिया के बाहर हैं। As a result of which जितना भी एक हज़ार करोड़ रुपए का अमाउंट इनका अनपेड इंडिया में था वो भी अब रिकवर करने के लिए प्रोसीडिंग्स को इनिशिएट करा जा सकता है। तो ये दिक्कत निकल के आ गई है। This is what the leak is all about. और भी कुछ क्वेश्चंस निकल के आते हैं लीक के अंदर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, हु लीक द इन्फॉर्मेशन। ये इन्फॉर्मेशन लीक करवाने के पीछे किसका रोल निकल के आता है? It is the International Consortium of Investigative Journalists यानी कि ICIJ which is behind this particular leak. ये है क्या? ये एक बॉडी है 600 से ज़्यादा जर्नलिस्ट की जो कि 117 कंट्रीज़ को बिलोंग करते हैं। इंडिया की बात करेंगे तो इंडियन एक्सप्रेस वो भी इसके अंदर आ जाती है। अब ये जो 600 से ज़्यादा जर्नलिस्ट हैं इन्होंने क्या करा है, साथ में मिलके इन्फॉर्मेशन को चेक करके जितनी भी लीक हुई थी उस लीक में जितनी भी इन्फॉर्मेशन बाहर आई थी उसको चेक कर करके वेरीफाई करके कि कौन सी कंट्री के कौन से लोग उन्होंने कहाँ कहाँ पे पैसे को पार्क कर रखा है, किसको ये पैसा बिलोंग करता है वगैरह वगैरह, उस डेटा को पब्लिक करा है। अब अगला क्वेश्चन उठ के आता है कि ये डेटा इनके पास आया कहाँ से, जो भी ये डेटा को लीक करा गया था, तो सोर्स क्या है इस डेटा का। अगर मैंने आपको अभी अभी बताया है कि ये वाली कंट्रीज़ नहीं बताती हैं, इनके पास अच्छे खासे सीक्रेसी के लॉज हैं जिनकी वजह से इन कंट्रीज़ में जो भी पैसे को पार्क करा जाता है या फिर जो भी इन्वेस्टमेंट्स करी जाती हैं, सरकार को नहीं पता चल पाता कि कितनी की इन्वेस्टमेंट्स उनके लोगों की इंडिया के बाहर हैं। तो फिर ये डेटा कैसे पता चल गया? क्या कंट्रीज़ ने डिफ़ॉल्ट कर दिया, अपने सीक्रेसी के लॉज को हटा दिया? नहीं, ये डेटा यहाँ से नहीं आया है, कंट्री से नहीं आया है, डेटा आया है इनसे।
यहाँ पे कोई ना कोई बैठा था जिसने डेटा को लीक कर दिया है और इन्होंने बता दिया है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट की बॉडी को कि हमारे थ्रू चीकू ने और चीकू जैसे लोगों ने कौन सी कौन सी कंट्रीज़ में कहाँ कहाँ पे पैसे को इन्वेस्ट कर रखा है। अब आपके दिमाग में आएगा इनको तो पैसा मिलता है चीकू से, इन्होंने क्यों बता दिया चीकू के बारे में, इनका पैसा रुक जाएगा। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का जो भी ओनर होगा उसने डेटा को लीक नहीं करा है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन कभी भी एक इंसान से नहीं चलती। जब हज़ारों लाखों करोड़ों रुपए की बात हो रही होती है तो एक इंसान ऑर्गेनाइजेशन को नहीं चला रहा होगा, मल्टीपल एम्प्लॉयज़ होंगे। किसी ना किसी एम्प्लॉय को, कमज़ोर एम्प्लॉय को पकड़ के किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई फ़ायदा दिखा के उस ऑर्गेनाइजेशन के लोगों ने क्या करा है, डेटा को बाहर निकलवा लिया है। और एक बार वो डेटा बाहर आ गया है, कॉर्पोरेट वेल आपका खत्म हो चुका है, तो वो वेल हटते ही पता चल जाएगा चीकू और ऐसे ही लोगों की कहाँ कहाँ पे कितने कितने की इन्वेस्टमेंट्स हैं। So this is what the source is. और लीक किसने करवाया है इन्फॉर्मेशन को, इस बॉडी ने करवाया है। What is the source of this leak? तो सोर्स के बारे में मैंने आपको बताया, रफली 12 मिलियन डॉक्यूमेंट्स निकाले गए हैं फ्रॉम अराउंड 14 कंपनीज। और ये 14 कंपनीज किसकी बात करी जा रही है, इन्हीं की बात करी जा रही है। ये जो घपलेबाज एसोसिएट्स है ना, वैसे ही 14 कंपनीज निकल के आती हैं जिनका डेटा निकाला गया है और 12 मिलियन डॉक्यूमेंट्स के आसपास आपको मिल चुके हैं जिनसे ये सारी की सारी चीज़ें पता चल रही हैं कि किसकी इन्वेस्टमेंट कहाँ पे कितने की पड़ी है। So 12 million documents from around 14 companies in offshore tax havens are the source. किस चीज़ का सोर्स? इस लीक का सोर्स। अच्छा, एक और चीज़ देखिए, ये जो है ना, ये पहला लीक नहीं है जिसके अंदर कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट्स बाहर आए थे। 2016 में हो सकता है आपने सुना उसके बारे में, पनामा पेपर्स, ये भी एक लीक हुआ था। इसमें 2.6 टीबी का डेटा निकला था, ऐसा ही डेटा कि किसकी इन्वेस्टमेंट्स उस कंट्री के, जिस भी कंट्री में वो रहते हैं, उसके बाहर कितने की इन्वेस्टमेंट्स निकल के आ रही हैं। और ये जो आपका लीक था, उस लीक के अंदर एक ही फर्म का नाम निकल के आया था, मोज़ैक फॉन्सेका, उसी का डेटा लीक हुआ था। यानी कि जिसका डेटा लीक करा गया था वो अकेली एक ही फर्म थी और उससे आपका डेटा निकल के आया था पूरा का पूरा 2.6 टीबीज़ का। उसके बाद आपका एक और लीक हुआ था 2017 के अंदर, which came by the name of Paradise Papers, and इसमें 1.4 टीबीज़ का डेटा निकला था। और यहाँ पे जो भी फर्म जिसका डेटा लीक हुआ था उस फर्म का नाम था एप्पल बाय। बट अगर आप Pandora Papers की बात करते हैं तो ये आज तक का सबसे बड़ा लीक है। चाहे आप साइज़ की बात करिए, देखिए 2.6 टीबीज़ की जगह यहाँ पे 2.94 टीबीज़, इतना ज़्यादा डेटा मिला है। और उसके साथ साथ यहाँ पे एक अकेली एंटिटी नहीं है, जैसे कि यहाँ पे एक एंटिटी थी, यहाँ पे एंटिटी थी, एक एंटिटी जिसका डेटा लीक हुआ था। यहाँ पे 14 एंटिटीज़ निकल के आती हैं, 14 प्लस एंटिटीज़ जिनका डेटा लीक हुआ है। ज़्यादा डाइवर्सिफाइड सोर्सेज से आपको पता चल रहा है कि इन्फ्लुएंशियल लोगों का पैसा कहाँ कहाँ पे लगाया गया है। नेक्स्ट चीज़, how was the information leaked? इस इन्फॉर्मेशन को बाहर कैसे करा गया होगा, इसके बारे में बहुत डिटेल में देखिए नहीं बताया जा सकता। सोर्सेज क्या रही होंगी, उनको क्या क्या चीज़ें इंसेंटिवाइज करी गई होंगी कि आपको ये दिया जाएगा, डेटा बता दीजिए वगैरह वगैरह, बिकॉज ये सारी चीज़ें कभी भी पब्लिक में नहीं डाली जाती, पब्लिक डोमेन में। अगर डाल दी जाएंगी, बता दिया जाएगा कि डेटा कैसे लीक हुआ था, तो ये जो 14 फर्म्स हैं, आपको लगता है उन लोगों को छोड़ेंगी जिन्होंने भी डेटा लीक करा होगा? नहीं, उनकी जान के पीछे पड़ जाएंगी। तो वो चीज़ें कभी भी नहीं बताई जाती। ये जो आपकी बॉडी है ICIJ, ये बॉडी, इसने कभी भी नहीं बताया है, ना ही बताने वाली है कि इनकी सोर्स क्या थी, कैसे इन्होंने डेटा को लीक करा। लेकिन कुछ तरीके जिनसे डेटा को लीक करा जाता है, डेटा को बाहर निकाला जाता है, उन तरीकों के बारे में बात करेंगे, लेकिन आज नहीं, किसी और दिन बात करने वाले हैं। That is a topic that needs a detailed discussion in some other video.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करिए, ये जो लीक हुआ है डेटा, इसमें क्या इंडियंस भी इन्वॉल्व हैं? क्या इंडियंस की ट्रांजैक्शंस के बारे में, इंडिया के बाहर की एसेट्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिली है? बिल्कुल मिली है। 380 से ज़्यादा 380 प्लस इंडियंस हैं जिनके बारे में डेटा पता चला है। और इन 380 इंडियंस के अंदर आपके कुछ ऐसे भी नाम निकल के आए हैं जो कि आपने शायद सुने हो, जैसे कि सचिन तेंदुलकर, जैकी श्रॉफ और अनिल अंबानी निकल के आए हैं। ऐसे ही अगर आप बात करते हैं तो आईआरएस ऑफिसर भी हैं इस पूरी की पूरी लिस्ट में। आईआरएस ऑफिसर के साथ साथ रफली ट्वेंटी ईयर्स बैक जो रिटायर हो गए थे वो chief commissioner of income tax, वो भी इसके अंदर है। Chief commissioner of income tax की इंडिया की बाहर की एसेट्स, उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिली है। तो इन्फॉर्मेशन के अंदर मल्टीपल इंडियंस कवर्ड हैं और इंडियंस के साथ साथ मल्टीपल वर्ल्ड लीडर्स वो भी आते हैं, बिजनेसमैन, एक्टर्स, पॉलिटिशियंस, मल्टीपल लोग हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन उठ के आता है कि जितने भी एक्यूज्ड हैं, जैसे कि सचिन तेंदुलकर हो गए, जैकी श्रॉफ हो गए, अनिल अंबानी हो गए वगैरह वगैरह, जिनके बारे में आपको पता चल चुका है कि इनकी इंडिया के बाहर एसेट्स हैं, इनको अभी तक भारत सरकार ने अरेस्ट क्यों नहीं करा है? ये भी एक वैलिड क्वेश्चन है, दिमाग में आना चाहिए। देखिए, इन लोगों को अरेस्ट अभी तक इसलिए नहीं करा गया है क्योंकि जस्ट बिकॉज आपके इंडिया के बाहर एसेट्स हैं डज नॉट मीन आपने कोई ना कोई क्राइम करा है। इंडिया के बाहर एसेट्स होना अपने आप में कोई भी क्राइम नहीं है। मैंने जो आपको यहाँ पे एग्जाम्पल्स बताए थे ये क्राइम की तरह निकल के आ सकते हैं, इनमें कोई ना कोई लॉ हो सकता है जो कि आपने कॉन्ट्रावीन करा है। जैसे कि यहाँ पे आप झूठ बोल रहे हैं इस पर्टिकुलर केस में, ये जो आपने केस बनाया था, यहाँ पे आप झूठ बोल रहे हैं कि इंडिया के बाहर आपकी एसेट्स है ही नहीं। क्यों झूठ बोल रहे हैं? ताकि इंडिया में हज़ार करोड़ रुपए आपको नहीं देने पड़े इन लोगों को। That is definitely a crime. तो जिस भी इंसान ने ऐसा कुछ करा है वो सरकार को अभी पता चल जाएगा जैसे ही सरकार को इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि इस इंसान की इंडिया के बाहर इतने इतने की एसेट्स हैं। तो अभी आपको चेक करना पड़ेगा, स्क्रूटनाइज करना पड़ेगा ईच केस में कि जो भी इंसान के बारे में आपको पता चला है इनकी एसेट्स इंडिया के बाहर हैं, वो इंडिया के बाहर क्यों हैं? क्या यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग करी गई थी? क्या यहाँ पे इलीगल तरीके से पैसा जो भी कमाया गया था उसको बाहर पहुँचाया गया है हवाला या फिर किसी भी तरीके से, या फिर कौन सी चीज़ यहाँ पे करी गई है? जो भी चीज़ करी गई है एनालाइज करना पड़ेगा। एनालाइज करके पता चलेगा कि यहाँ पे कोई इलीगल एक्टिविटी हुई है या फिर नहीं हुई है। अगर बेसिक आपने यहाँ पे टैक्स प्लानिंग करने की कोशिश करी है, इवन टैक्स अवॉइडेंस करने की कोशिश करी है, तो हो सकता है कोई खास यहाँ पे रिपरकशंस नहीं निकल के आए, कोई खास दिक्कत नहीं निकल के आए। काफ़ी सारे लोग ऐसा करते हैं, काफ़ी सारे अमीर लोग ऐसा करते हैं कि अपने पैसे को पहले टैक्स हेवंस के अंदर पहुँचाते हैं और वहाँ से आगे जाके इनकम अर्निंग सोर्सेज में इन्वेस्ट करते हैं ताकि इनकम को यहाँ पे क्लियर करा जा सके जहाँ पे कम टैक्स लगता है। अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, यहाँ पे कोई इलीगल एक्टिविटी नहीं है। तो अभी जो पता चला है कि इन इन लोगों के रिस्पेक्ट में आपकी इतनी इतनी इन्वेस्टमेंट्स निकल के आ रही है इंडिया के बाहर, सीधा उनको अरेस्ट नहीं करा जा सकता। आपको चेक करना पड़ेगा, केस बनाना पड़ेगा, और अगर केस कोई निकल के आता है, टैक्स इवेजन है या फिर कोई भी लॉ को वायलेट करा गया है, तब जाके अरेस्ट करा जा सकता है, प्रोसीडिंग चालू करी जा सकती है उस इंसान के अगेंस्ट। तो अभी कंक्लूड नहीं करा जा सकता कि जिसका भी नाम आ चुका है सचिन तेंदुलकर का या फिर किसी भी नाम का, इन्होंने कुछ ना कुछ गलत करा ही होगा। हो सकता है करा हो, हो सकता है नहीं करा हो। It requires a due investigation.
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन निकल के आता है, what is the Indian government doing about it? ये जो लीक हुआ है, क्या भारत सरकार कर रही है इसके बारे में कुछ या फिर कुछ भी नहीं कर रही है? तो भारत सरकार ने देखिए मल्टी एजेंसी प्रोब इसको चालू कर दिया है, जिसके अंदर ये कौन सी मल्टीपल एजेंसीज हैं जो कि प्रोब करने वाली हैं, चेक करने वाली हैं कि यहाँ पे किस इंसान ने गलत करा है, किसने गलत नहीं करा है। सीबीडीटी यानी कि Central Board of Direct Taxes, Enforcement Directorate, Reserve Bank of India, Financial Intelligence Agency, multiple agencies को दौड़ा दिया है और बोल दिया है जितने भी लोगों के नाम आए हैं, बाहर की एसेट्स मिल रही है, चेक करिए लेजिटिमेट है या फिर नहीं है, और अगर नहीं है तो फिर पनिशमेंट की प्रोसीडिंग्स को चालू करा जाएगा। तो प्रोब चालू हो चुका है, देखते हैं कब तक इसका रिजल्ट निकल के आता है। कोई भी एडवांसमेंट्स होती हैं, नई चीज़ें पता चलती हैं, किसी का भी मॉडस ऑपरेंडी पता चलता है कि उस इंसान ने क्या क्या करा था, वो भी मैं आपको बता दूंगा, but we'll have to wait a little for that. And the last question is, should you be concerned? काफ़ी लोगों के दिमाग में एक एटीट्यूड होगा कि यार ठीक है, जो भी हो रहा है हो रहा है, अमीर लोगों के चोचले हैं, इन्होंने टैक्स बचाया है, सरकार से टैक्स बचाया है, मेरा तो कुछ नहीं जा रहा ना, मेरी जेब से कुछ नहीं जा रहा, छोड़ो, हम मस्ती करते हैं, पार्टियाँ करते हैं, नॉर्मल लाइफ को चलाते रहते हैं। तो देखिए मेरे हिसाब से आपका ये एटीट्यूड नहीं होना चाहिए, बिकॉज आपका जा रहा है कुछ ना कुछ। बिकॉज ये सोचना कि मेरा तो कुछ नहीं जा रहा ना, वो सोच गलत है। आपका जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। क्या जा रहा है? मान लीजिए आज के टाइम पे इंडिया को ज़रूरत है दस लाख करोड़ रुपए की अपने खर्चे मेंटेन करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, या फिर किसी भी चीज़ के लिए। अगर इसमें जो भी लोग एक्चुअली वेल्दी लोग हैं जो कि हज़ारों लाखों करोड़ रुपए कमा रहे हैं, अगर वो उसमें कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करते तो इंडिया को आज के टाइम पे भी दस लाख करोड़ रुपए तो चाहिए ही होंगे और वो कलेक्ट करके रहेगी किसी ना किसी तरीके से। लेकिन किससे कलेक्ट करेगी? मिडिल क्लास से कलेक्ट करेगी, लोअर क्लास से कलेक्ट करेगी, चाहे इनडायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू चाहे डायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू। लेकिन इनके ऊपर बर्डन आने वाला है क्योंकि ये लोग तो टैक्स पे नहीं कर रहे। मतलब मैं कोई जेनरिक स्टेटमेंट नहीं मार रहा कि एक्चुअली नहीं पे कर रहे, बट अगर पे नहीं कर रहे तो दिक्कत निकल के आ रही है। That is what I am trying to prove. तो अगर किसी भी इंसान ने इनमें से कोई भी तरीकों को रिजॉर्ट करके अपना टैक्स गलत तरीके से बचाया है तो should they be punished? They definitely should be punished, because अगर वो पनिश नहीं होते तो it just becomes an incentive for every rich man out there कि भाई ये चीज़ करो तुम्हें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, पैसे को बचा जाओगे। पहले पनामा पेपर्स आए थे, फिर पैराडाइज पेपर्स आए थे, अब Pandora Papers आए हैं, आगे जाके एक और पीछे नाम रख देंगे, क्या फ़र्क पड़ने वाला है? हमने टैक्स बचा लिया इस तरीके से, सरकार भी कुछ नहीं करने वाली, मिडिल क्लास और लोअर क्लास ये पिसते रहेंगे जैसे कि पिसते आए हैं। वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। चलिए आई गेस आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा आज की वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में कुछ और सीखेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care of yourself, good night.